Hi everyone, आज आपके साथ में मैं share कर रही हूँ एक बहुत ही simple सी technique बट उसका result आपको 100% मिलेगा ही मिलेगा आप मेंसे बहुत सारे लोग इस technique के बारे में जानते भी होगे आज हम बात कर रहे हैं pillow technique के बारे में एक ऐसी technique जो बहुत ही simple है लेकिन आप उससे अपनी हर इच्छा को बहुत ही आसानी से पूरी कर पाएंगे आपकी कोई से भी इच्छा हो आप उसे 21 days में manifest कर पाएंगे देखिए आपकी कुछ इच्छा हैं ऐसी होती है जो आप जानते हैं कि ये 21 days के अंदर में पूरी हो सकती है तो जब आप इस technique को करेंगे तो वो 100% हो ही जाएगी एक बात मैं आपको बता दूँ मैं आज भी बोल रही हूँ और मैं हमेशा ही बोलती हूँ कि जब भी आप कोई technique यूज करते हैं या फिर कोई भी ritual करते हैं law of attraction जब आप follow करते हैं तो आपके मन में विश्वास होना बहुत ज़ादा जरूरी है आप सकारात्मक रहते हुए positivity and happiness के साथ में जब किसी भी technique को करते हैं आपको उसका result जल्दी मिलता है और मिलता ही मिलता है तो आपको भी इस technique को करते समय मन में विश्वास और सकारात्मक ज़रूरी है अब जान लेते हैं कि इस technique को आपको कैसे करना है सबसे पहले आप एक plain paper ले लिजिए white color का paper ले ध्यान रखिए उसमें सबसे उपर thank you लिख लिजिए फिर अपना नाम लिख लिजिए फिर wish से related affirmation लिखिए आपको पता है कि हम affirmation हमेशा presentance में लिखते हैं जैसे आपकी वो इच्छा पूरी हो चुकी है मान लिजिए कि आप कोई exam में marks manifest करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप उपर thank you लिखेंगे और उसके बाद आप अपना नाम लिखेंगे उसके बाद आप exam का नाम लिखना ना भूलिए उसके बाद आपको कितने marks चाहिए तो आप लिखना है कि thank you universe मुझे exam में इतने marks मिल चुके हैं मैं बहुत ज़ादा खुश हूँ इसी तरह से आपकी कोई भी wish है तो आप उसके लिए affirmation बना सकते हैं आप अपने हिसाब से अपने wish के हिसाब से affirmation बना लीजिए उसके बाद जब आपके affirmation लिखकर हो गए है उसके बाद आप उसे अपने हाथों में रख लेजिए उसे देखिए उसे पढ़िए एंड उसके बाद उसमें energy देजिए आप energy कैसे देंगे आप उसे हाथों में रखकर उसी जो affirmation है उसको दोहराईए positivity and happiness के साथ में high vibrations पर रहकर उसके बाद जब आप affirmation दे चुके हैं तो उसी चिट को paper को हाथ में रखकर आप visualize किजिए कि आपके विश्पूरी हो चुकी है और उसके बाद आप इसे अपने pillow cover में रख लीजिए आप इसे pillow के नीचे भी रख सकते हैं बट वो चिट फिर इधर उधर हो सकती है इसलिए आप कोशीश किजिए कि आप उसे pillow cover के अंदर ही रखिए एक बात और मैं clear कर दूँ आप लोग मुझसे पूछेंगे कि क्या इस चिट को रोज बनाना है क्या आपको रोज affirmation देनी है तो आप ध्यान से सुनिएगा कि आपको सिर्फ वन टाइम ही इस चिट को बनाना है इस paper पर लिखना है आज आपने इसे बनाया रात के समय जब आप इसे pillow cover के नीचे रख देंगे visualize किया pillow cover के अंदर रख दिया उसके बाद आपको 21 days तक उसी paper को चिट को pillow cover के अंदर रखे रहने देना है ना ही उसे निकालना है ना ही उस paper को देखना है निकालकर उसे कुछ भी नहीं जैसा आपने रखा है वैसा ही उसे रखे रहने दीजिए हाँ रात में सोते समय एक बार आप अपनी wish को visualize करके सो जाईए लेकिन उस आपको paper को नहीं निकालना है paper को जैसा आपने रखा है वैसा ही रखे रहने देना है मैं आपको बार बार बता रही हूँ आपकी ऐसी कोई wish है जो आप जानते हैं कि उसे पूरा होने में कुछ समय लगेगा तो भी आपको इसको 21 days तक रखे रहने देना है और यदि इसी बीच में 21 days के पहले ही आपकी wish यदि पूरी हो जाती है तो भी आपको 21 days तक उसे रखे रहने देना है जब 21 days कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप उसे बर्न कर दीजिए और अभी यदि आपकी wish पूरी नहीं हुई है तो आप इससे लेटगो कर दीजिए आप ये मत सोचिए कि मैंने पीलो टेक्निक किया है तो आप मेरी wish कब पूरी होगी इससे पूरी तरह से लेटगो कर दीजिए और आप देखेंगे कि जब भी आपका समय आ जाएगा आपको wish मिल जाएगी यूनिवर्स आपको wish जरूर देंगे और भी इसी तरह के वीडियोज law of attraction के amazing टेक्निक, spiritual remedies, mantras, self law, meditation, guided meditation, angel numbers के वीडियोज दिखने के लिए आप चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा थांकियो सो मच, हरे कृष्णा